आज हम इस वीडियो में बिहार बोर्ड के class 10th के भूगोल के चैप्टर 9 परिवहन संचार और व्यापार के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखेंगे। तो आशा करता हूं कि यह वीडियो आपको अच्छा लगेगा। इससे पहले मैंने चैप्टर 1 से लेकर चैप्टर 8 तक के वीडियो को पढ़ा चुका हूं। अगर वह वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारे प्ले लिस्ट में जाकर आसानी से देख सकते हैं। तो चलते हैं इस चैप्टर के objective Question के ऊपर। फर्स्ट क्वेश्चन है, हिमसागर एक्सप्रेस कहाँ से कहाँ तक जाती है? तो जो इसका सही उत्तर है वो ऑप्शन ग है, जम्मू से कन्याकुमारी तक जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बरौनी मह किस मार्ग से कच्चा तेल पहुंचाया जाता है? तो जो इसका सही उत्तर है वो ऑप्शन ग है, पाइपलाइन से पहुंचाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुंबई अंतर्राष्ट्रीय हवाई पतन का नया नाम क्या है? तो जो इसका सही उत्तर है वो ऑप्शन ख है, छत्रपति शिवाजी हवाई पतन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें सबसे दक्षिणी पतन कौन है? तो जो इसका सही उत्तर है वो ऑप्शन ग है, तुर्तीकोरिन जो है दक्षिणी पतन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिकंदराबाद किस रेलवे क्षेत्र का मुख्यालय है? तो जो इसका सही उत्तर है वो ऑप्शन ग है, दक्षिण मध्य रेलवे का मुख्यालय है सिकंदराबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे ऊंची सड़क कहाँ है? तो जो इसका सही उत्तर है वो ऑप्शन घ है, लेह में भारत का सबसे ऊंची सड़क है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रैंड ट्रंक रोड किस नाम से जाना जाता है? तो जो इसका सही उत्तर है वो ऑप्शन क है, एन एच वन एवं एन एच टू के नाम से ग्रैंड ट्रंक रोड जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्वतीय भाग में किस प्रकार के रेल मार्ग बनाए गए हैं? तो जो इसका सही उत्तर है वो ऑप्शन ख है, सक्रिय लाइन बनाए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, आज भारत में रेल मार्गों की कुल लंबाई कितनी है? तो जो इसका सही उत्तर है वो ऑप्शन ख है, लगभग तिरसठ हजार किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्वोत्तर रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? तो जो इसका सही उत्तर है वो ऑप्शन घ है, गोरखपुर जो है पूर्वोत्तर रेलवे का मुख्यालय है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, पक्की सड़कों की लंबाई की दृष्टि से प्रथम स्थान पर कौन राज्य है? तो जो इसका सही उत्तर है वो ऑप्शन ख है, महाराष्ट्र जो है पक्की सड़कों की लंबाई के दृष्टि से भारत का प्रथम राज्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागपुर सड़क योजना के अंतर्गत सड़कों को कितने भागों में बांटा गया है? तो जो इसका सही उत्तर है वो ऑप्शन ख है, छः भागों में बांटा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्रता प्राप्ति के समय देश में सड़कों की कुल लंबाई कितनी थी? तो जो इसका सही उत्तर है वो ऑप्शन ख है, 1.46 लाख किलोमीटर थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सड़कों का एक वर्ग नहीं है? तो जो इसका सही उत्तर है वो ऑप्शन घ है, सीमांत सड़कें जो है निम्नलिखित में से सड़कों का एक वर्ग नहीं है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस शहरों में मेट्रो रेल सेवा उपलब्ध है? तो जो इसका सही उत्तर है वो ऑप्शन क है, कोलकाता एवं दिल्ली में मेट्रो रेल सेवा उपलब्ध है। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगता है तो आप हमारे चैनल को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। Thank you for watching this video. Please like, share and subscribe my channel.